सुद्धरुप से राजनेतिक जरसी बाचा हो जिसके जीवन का कुई उदेश ही नहीं है उसके सहयोगी कैसे हो सकते हैं? वैसे ही नहोंगे जो चिट्थी पढ़ता है वो चिंतन नहीं पढ़ता है राहुल जी के पास चिंतन करने की छंता नहीं है वो जो है लिखी पढ़ी चिट्थी पढ़ता है तो चिट्थी पढ़ने वाला इस भारत और भारत यता के किसानों को सम्मान देने की स्थिमिन नहीं होता है मोदी जी ने इस पीडा को समझा है बड़ा ये किसी भी किसान को आप देखते हैं कि पुलिसीया ब्यवस्ता कितनी रद्दी है हमारी भी सरकार है तो मैं उसको उस्षिकार करने में दिकत नहीं है पुलिस वालों को बहाना मिलना चाहिए कि कहां से हमों तरिक पैसा कमाले वो बेतन को अपना पैसा कमाई नहीं मानते, उनको दीन भर में कितना कम नहीं होना चाहिए, वो उपाय डोड़ते रहते हैं, तो पुलिसिया लगाम को बिल्कुल समाप्त कर दिया गया, इससे बड़ा किसान के लिए खुसी की बात कुछ भी होने वाली नहीं, नहीं तो ये तो गुपाल गंज लुए करके बेचेगा, बल्याक किसान चाहिए गा तो आराजिणा लुए करे कर बेचेगा, इससे सुंदर भीषता क्या हो सकती है, मैंने बिना रोग टूक कि ये तो सवतेंतरता है, सवतंतरता में आदमी उचीत लाभ भी लेता है, और लोगों समीता तो कांग्रेस वाले केवल वारासती पार्टी है कांग्रेस, कांग्रेस मतलब क्या, कांग्रेस वाले चिंतन की पार्टी नहीं, वो केवल वारासती पार्टी है, और होटल और बोटल की जिन्दगी जीने वाले लोग मोधी के चित्र और चरित्र के सामने टिकने वाले नहीं ह चिंटन और चरीत इतना सबल है वो समाज और देश की चिंटा करके वो आदमी समाज के लिए बेऊस्ता देता है वो सब होटल बोटल वाले लोग है कांग्रेस में 80% जो है मैं कहता हूं जो हôm खुद बैग कहता हूं मैं तुम कहता हूं कि होटल बोटल की संस्कृति वाले कभी भी जो है ये साधू की लंगोटी को चुनोटी देने की स्तिम नहीं होता है ये चिंतन है तो 73 वर्सों बाद किसान को ये तना सुंदर औसर मिला हुआ है इसमें कौन सा भाई बुराई है हम तो जो लागत मुल है उ इसमेंखने को सरकारी खरीदारी होगा ही होगा उसके बाद भी किसान चाहें तो सरकार को दे या नौ दे बेठिचे समयान को कहीं भी आपना ऊची तस्थान पर बेज सकता है स्वावित साथी सकता है कांगरेश के सांसत और जिम्कोडे पिशियं है दलाप क्या गाएंगे। करने वाला किसान हमारे मोदी जी के इस बिधय का इस बिल का कही बिरुद करेगा ही नहीं करेगा ही नहीं करेगा ही नहीं किसी भी किसान और नौजवान नौजवान को नियंत्रन रहना चीए और किसान को सवतंत्र रहना चीए इस दोनों की परिवास होती है क्योंकि यदि नियंतित और अनुशासित होता है उस देश को आगे बढ़ने से को रुपता नहीं है और जिस देश समाज का किसान स्वाभिमान पुर्वक अपना जीवन जीता है उस देश को आगे बढ़ने से को रुपता नहीं क्या आप पर भी बर्पा है जाल साजी का कहर सपने तूटे आपके न घर के न घाट के देखिए लूट घर हर रात साड़े नौ बजे फिकरा आपकी